या देवी सर्वभूतेषु शक्तिरूपेण संस्थिता, नमस्तस्यै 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 नमो नमः। navratra में देवी महात्म का विशेष महत्व है। देवियों में त्रिदेवी, navdurga, दश महाविद्या और चौसठ योगिनियों का समूह है। हिंदू धर्म में सैकड़ों देवियां हैं। उनमें से कुछ प्रजापतियों की पुत्रियां हैं तो कुछ स्वयंभू हैं और कुछ अन्य किसी देवता की पत्नियां हैं। अधिकतर देवियों को भगवान शंकर की पत्नी पार्वती से जोड़कर देखा जाता है। navratra में नौ दिन तक देवी के अलग-अलग स्वरूपों की पूजा होती है, उपासना होती है। शिव पुराण, दुर्गा सप्तशती आदि जगहों पर माता अंबिका को त्रिदेव जननी कहा गया है। त्रिदेव अर्थात ब्रह्मा, विष्णु और महेश की जननी माता को ही अम्बे, सर्वेश्वरी, जगदम्बे आदि नामों से पुकारा जाता है। navratra में navdurga की पूजा होती है। अंबिका ने ही दुर्गमासुर का वध किया था, इसीलिए उनका नाम दुर्गा पड़ा। मधु और कैटभ का वध करने के कारण उन्हें कैटभा भी कहा गया। चंड और मुंड नामक असुरों का वध करने के कारण उन्हें चामुंडा कहा गया। शास्त्रों के अनुसार सदाशिव द्वारा प्रकट की गई अंबिका शक्ति की आठ भुजाएं हैं। पराशक्ति जगत जननी देवी नाना प्रकार की गतियों से संपन्न है और अनेक प्रकार के अस्त्र शक्ति धारण करती है। भगवान शंकर को महेश और महादेव भी कहा जाता है। भगवान शंकर ने सर्वप्रथम दक्ष राजा की पुत्री दक्षायनी से विवाह किया था। दक्षायनी को ही सती कहा जाता है। माता पार्वती शंकर की दूसरी पत्नी थी, जो पूर्व जन्म में सती थी। देवी पार्वती के पिता का नाम हिमवान और माता का नाम रानी मैनावती था। सती और पार्वती की कई बहनें थीं, जिनकी भिन्न भिन्न नाम से पूजा की जाती है। माता पार्वती को ही पहाड़ा वाली और शेरा वाली भी कहा जाता है। ये भी कहा जाता है कि भूमि की देवी उमा भी शंकर की पत्नी थी। रक्त बीज का वध करने वाली माता काली भी उनकी पत्नी थी। शैलपुत्री, brahmcharini, चंद्रघंटा, कूष्मांडा, स्कंद माता, Katyayani, कालरात्रि, महागौरी और सिद्धिदात्री, ये माताओं के वो स्वरूप हैं जिनकी पूजा अर्चना navratra में सभी भक्तजन करते हैं। कुछ इन्हें माता अंबिका का ही आध्यात्मिक रूप मानते हैं तो कुछ माता पार्वती का रूप मानते हैं। पर्वतराज हिमालय की पुत्री होने के कारण उन्हें शैलपुत्री कहा जाता है। brahmcharini अर्थात जब उन्होंने तपश्चर्या द्वारा शिव को पाया तब उनका नाम पड़ा brahmcharini. चंद्रघंटा अर्थात जिनके मस्तक पर चंद्र के आकार का तिलक है, उधर से अंड तक वे अपने भीतर ब्रह्मांड को समेटे हुए हैं, इसीलिए कूष्मांडा कहलाती हैं। उनके पुत्र कार्तिकेय का नाम स्कंद भी है, इसीलिए वे स्कंद की माता स्कंद माता कहलाती हैं। यज्ञ की अग्नि में भस्म होने के बाद महर्षि कात्यायन की तपस्या से प्रसन्न होकर उन्होंने उनके यहाँ पुत्री रूप में जन्म लिया था, इसीलिए वो Katyayani कहलाती हैं। Katyayani ने ही महिषासुर का वध किया था, इसीलिए उन्हें महिषासुर मर्दिनी भी कहते हैं। इनका एक नाम तुलजा भवानी भी है। माँ पार्वती देवी काल और हर तरह के संकट का नाश करने वाली हैं, इसीलिए काल रात्रि कहलाती हैं। माता का वर्ण पूर्णतः गौर अर्थात गौरा यानी श्वेत है, इसीलिए वो महागौरी कहलाती हैं। जो भक्त पूर्णतः उन्हीं के प्रति समर्पित रहता है उसे वे हर प्रकार की सिद्धि प्रदान करती हैं, इसीलिए वो सिद्धिदात्री कही जाती हैं। प्रत्येक देवी का वाहन अलग अलग है। देवी दुर्गा सिंह पर सवार हैं तो माता पार्वती शेर पर। पार्वती के पुत्र कार्तिकेय का नाम स्कंद भी है, इसलिए वो स्कंद की माता कहलाती हैं और उन्हें सिंह पर सवार दिखाया गया है। Katyayani को भी सिंह पर सवार बताया जाता है। देवी कूष्मांडा शेर पर सवार हैं। माता चंद्रघंटा भी शेर पर सवारी करती हैं। शैलपुत्री और महागौरी वृषभ पर सवारी करती हैं। माता कालरात्रि की सवारी गर्दभ है तो सिद्धिदात्री कमल पर विराजमान है। अगली कड़ी में हम बात करेंगे दस महाविद्याएं कौन सी हैं। इन दस महाविद्याओं के बारे में विस्तार से जानने के लिए हमारा अगला एपिसोड अवश्य देखें। और अब हम बात करेंगे devi maa के छठवें स्वरूप माँ Katyayani की। devi maa के नौ रूपों में छठवां रूप है माँ Katyayani का। Katyayani पार्वती का ही दूसरा नाम है। संस्कृत शब्दकोश में उमा, Katyayani, गौरी, काली, हेमावती और ईश्वरी जैसे नामों का उल्लेख मिलता है। शक्तिवाद में उन्हें शक्ति या दुर्गा, जिसमें भद्रकाली और चंडिका भी शामिल हैं। इसके अलावा यजुर्वेद के तैत्तिरीय अरण्यक में भी उल्लेख मिलता है। स्कंद पुराण में भी उल्लेख है कि वो परमेश्वर के नैसर्गिक क्रोध से उत्पन्न हुई थी और देवी पार्वती द्वारा दिए गए सिंह पर आरूढ़ होकर उन्होंने महिषासुर का वध किया था। वे शक्ति की आदि रूपा हैं। इसका उल्लेख पाणिनि पर पतंजलि के महाभाष्य में किया गया है, जो दूसरी शताब्दी ईसा पूर्व में रचित ग्रंथ है। माँ Katyayani का वर्णन देवी भागवत पुराण और मार्कंडेय ऋषि द्वारा रचित मार्कंडेय पुराण के देवी महात्म्य में भी किया गया है, जिसे 400 से 500 ईसा पूर्व में लिपिबद्ध किया गया था। बौद्ध और जैन ग्रंथों और कई तांत्रिक ग्रंथों, विशेष रूप से कालिका पुराण जो कि दसवीं शताब्दी में लिखा गया, उसमें भी उल्लेख मिलता है।
जिसमें उद्यान या उड़ीसा में देवी कात्यायनी और भगवान जगन्नाथ का स्थान बताया गया। परंपरागत रूप से देवी दुर्गा की तरह वे लाल रंग से जुड़ी हुई हैं। नवरात्रि उत्सव में षष्ठी को मां कात्यायनी की पूजा की जाती है। इस दिन साधक का मन आज्ञा चक्र में स्थित होता है। योग साधना में इस आज्ञा चक्र का अत्यंत ही महत्वपूर्ण स्थान है। इस चक्र में स्थित मन वाला साधक मां कात्यायनी के चरणों में अपना सर्वस्व निवेदित कर देता है, अर्पित कर देता है। परिपूर्ण आत्मदान करने वाले ऐसे भक्तों को सहज भाव से मां के दर्शन प्राप्त होते हैं। मां का नाम कात्यायनी कैसे पड़ा, इसकी एक कथा प्रचलित है। कत नामक एक प्रसिद्ध महर्षि थे। उनके पुत्र ऋषि कात्य हुए। इन्हीं कात्य के गोत्र में विश्व प्रसिद्ध महर्षि कात्यायन उत्पन्न हुए। इन्होंने भगवती पराम्बा की उपासना करते हुए अनेक वर्षों तक बड़ी कठिन तपस्या की थी। उनकी इच्छा थी कि मां भगवती उनके घर पुत्री के रूप में जन्म लें। मां भगवती ने उनकी ये प्रार्थना स्वीकार कर ली। कुछ समय पश्चात जब दानव महिषासुर का अत्याचार पृथ्वी पर बढ़ गया, तब भगवान ब्रह्मा, विष्णु, महेश इन तीनों ने अपने अपने तेज का अंश देकर महिषासुर के विनाश के लिए एक देवी को उत्पन्न किया। महर्षि कात्यायन ने सर्वप्रथम इनकी पूजा की। इसी कारण से वो कात्यायनी कहलाई। ऐसी भी कथा मिलती है कि ये महर्षि कात्यायन के यहाँ पुत्री के रूप में उत्पन्न हुई थी। अश्विनी कृष्ण चतुर्दशी को जन्म लेकर शुक्ल सप्तमी, अष्टमी और नवमी तक तीन दिन तक इन्होंने कात्यायन ऋषि की पूजा ग्रहण कर दशमी को महिषासुर का वध किया था। मां कात्यायनी अमोघ फलदायिनी है। भगवान कृष्ण को पति रूप में पाने के लिए ब्रज की गोपियों ने इन्हीं की पूजा कालिंदी यमुना के तट पर की थी। ये ब्रज मंडल की अधिष्ठात्री देवी के रूप में भी प्रतिष्ठित हैं। मां कात्यायनी का स्वरूप अत्यंत चमकीला और भास्वर है। इनकी चार भुजाएं हैं। माता की दाहिनी तरफ का ऊपर वाला हाथ अभय मुद्रा में और नीचे वाला वर मुद्रा में है। बाईं तरफ के ऊपर वाले हाथ में तलवार और नीचे वाले हाथ में कमल पुष्प सुशोभित है। मां कात्यायनी का वाहन सिंह है। मां कात्यायनी की भक्ति और उपासना द्वारा मनुष्य को बड़ी सरलता से अर्थ, धर्म, काम, मोक्ष ये चारों फल प्राप्त होते हैं। वो इस लोक में स्थिर होकर अलौकिक तेज और प्रभाव से युक्त हो जाता है। नवरात्रि का छठा दिन मां कात्यायनी की उपासना का दिन होता है। इनके पूजन से अद्भुत शक्ति का संचार होता है और दुश्मनों का बुरी प्रवृत्तियों का संहार करने में ये व्यक्ति को सक्षम बनाती हैं। इनका ध्यान गोधूली बेला में करना होता है। सूक्ष्म जगत जो अदृश्य अव्यक्त है, जिसकी सत्ता माँ Katyayani चलाती हैं, वो अपने इस रूप में उन सब की सूचक हैं जो अदृश्य या समझ के परे हैं। वास्तव में माँ Katyayani दिव्यता के अति गुप्त रहस्यों के प्रतीक हैं। सभी प्राकृतिक विपदाओं का संबंध माँ के दिव्य Katyayani रूप से है। वो क्रोध के उस रूप का प्रतीक हैं जो सृष्टि में सृजनता, सत्य और धर्म की स्थापना करती है। माँ का दिव्य Katyayani रूप अव्यक्त के सूक्ष्म जगत में नकारात्मकता का विनाश कर धर्म की स्थापना करता है। ऐसा कहा जाता है कि ज्ञानी का क्रोध भी हितकर और उपयोगी होता है, जबकि अज्ञानी का प्रेम भी हानिप्रद हो सकता है। इस प्रकार माँ Katyayani का क्रोध वो रूप है जो सब प्रकार की नकारात्मकता को समाप्त कर सकारात्मक ऊर्जा का संचार करता है। या देवी सर्वभूतेषु शक्तिरूपेण संस्थिता, नमस्तस्यै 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 नमो नमः। हे माँ, सर्वत्र विराजमान और शक्ति रूपिणी प्रसिद्ध अम्बे, आपको मेरा बार बार प्रणाम है। मैं आपको बारंबार नमन करता हूँ। अगली कड़ी में हम बात करेंगे devi maa के सातवें स्वरूप माँ कालरात्रि की। यदि आपने अभी तक हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आपसे अनुरोध है कि अभी सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अपने कमेंट्स भी दें। धन्यवाद। devi maa की कृपा आप पर सदैव बनी रहे। जय माँ दुर्गे।